हेलो बच्चों, welcome in Charak medical and NCERT classes. मेरा नाम शुभम कौशिक है और आज हम डिस्कस करेंगे Electrochemistry का पार्ट नंबर फोर। तो पार्ट थ्री तक कंप्लीट हो गए और ये लास्ट पार्ट है और किस First Step सीरीज जो चल रही है हमारी NCERT line by line की। तो ये जो NCERT line by line series है, बेसिकली First Step सीरीज के बारे में बात कर रहा हूँ मैं। जो ये सीरीज़ है ये उन स्टूडेंट के लिए जिन्होंने NCERT एक बार भी नहीं पढ़ी या फिर जो एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं NEET और IIT के लिए, उनके लिए इसलिए हेल्पफुल होगी क्योंकि आपको पता नहीं किस लेवल तक NCERT में पूछा जा रहा है। या कई बार ऐसा होता है कि हम पर्टिकुलर बहुत अच्छे लेवल तक पढ़ाई करते हैं कोचिंग के थ्रू या जैसे भी, और हम पर्टिकुलर NCERT एक एक दो दो लाइन होने की वजह, मतलब पर्टिकुलर लाइन थॉरली नहीं की हमने, NCERT नहीं पढ़ी, तो हमारे दो तीन क्वेश्चन कई बार गलत हो जाते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा चांस होते हैं। अगर आपने बुक नहीं पढ़ी तो बहुत ज़्यादा चांस ही होंगे क्योंकि मेमोरी है कहीं ना कहीं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं NCERT line by line first step series electrochemistry part number four. तो हम पढ़ेंगे quantitative, quantitative aspect of electrolysis. तो क्वांटिटेटिव जहाँ वर्ड आता है, देखो एक वर्ड होता है क्वालिटेटिव, क्वालिटेटिव तो हम उसमें क्वालिटी चेक करते हैं, मतलब वो चीज़ हमें मिली या नहीं मिली, प्योर मिली या इम्प्योर मिली। एक होता है क्वांटिटी, मतलब वहाँ पे कितने परसेंट मिली या उसका पर्टिकुलर कितनी मिली, तो कितने वेट मिला, मिला उसका, है ना। तो यहाँ हम पर करेंगे अब। तो जो हमने क्वांटिटी ऐसा इलेक्ट्रोलाइसिस किया था, ये प्रोसेस आपने देखी थी ना लास्ट लेक्चर में इलेक्ट्रोलाइसिस, और यहाँ पर कोई भी मेटल हो रही थी और कोई भी आयंस था वो डिस्चार्ज हो रहा था, तो मेटल हमें मिल रही थी। तो माइकल फराडे थे, was the first scientist who describe the quantitative aspect of electrolysis. Now Faraday's law also flow from what has been discuss, जो भी आप पहले हुआ था वो अब डिस्कस होगा। After his extensive investigation on electrolysis of solution and melts of electrolyte, Faraday publish his result in during 1833-34 में किया, in the form of well known Faraday's two law of electrolyte. उनके दो लॉ दिए थे उन्होंने। तो पहला क्या है, पहला सेकंड भी उस पहले जैसा सही है थोड़ा सा। तो फर्स्ट लॉ पढ़ो, the amount of chemical reaction which occur at any electrode, जो कोई भी केमिकल रिएक्शन हो रही है और उसमें कितना अमाउंट प्रोडक्ट मिला है आपको इलेक्ट्रोड ड्यूरिंग इलेक्ट्रोलाइसिस, इलेक्ट्रोलाइसिस के दौरान by a current is proportional to the quantity of electro electricity pass through the electrolyte. तो मतलब क्या कह रहे हैं, तो जरा समझ लो, सिंपली देख लो। तो मास कितना मिला directly proportional to Q charge, तो Q is equal to क्या होता है, I T है ना, आई करंट इंटू टी, ठीक, कितने समय के लिए, तो Z into Q, ठीक। तो Z क्या है, ये ये कांस्टेंट है, तो इसको क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट। तो Z इलेक्ट्रोकेमिकल, और इसकी कित क्या वैल्यू होती, E बाई F, और E क्या होता है, इक्विवेलेंट वेट, इक्विवेलेंट वेट, ठीक है। आगे आएगा तो समझ में आ जाएगा, मैंने यहाँ पे अलग से लिख दिया है। और F क्या होता है, charge of one mole of electron, वो लिखते हैं हम नाइन सिक्स फोर एट फाइव, मतलब nine six five double zero coulomb.
ठीक है बच्चों, चलो ठीक है। तो ये एक बार देख लो, एफ का तो पता है ना, एफ कितना, charge on one mole of electron, मतलब कि वन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन का क्या मतलब हो गया बताओ जरा, चार्ज कितना होता है एक इलेक्ट्रॉन पे, टेन की power nineteen coulomb into six point zero two ten की पावर टेन की पावर ट्वेंटी थ्री। ठीक है, इनको करते ये वाली वैल्यू मिल जाती है हमें। ठीक है, अब ज़रा सेकंड देख लो, सेकंड लॉ क्या बोल रहे थे, सेकंड लॉ बोल रहे थे the amount of different substance, अलग अलग सबस्टांस का जो अमाउंट है liberated by same quantity of electricity, मतलब कि भाई क्यू जो है आप सेम दोगे, passing through the electrolyte solution, electrolytic electrolytic solution के जब पास कर रहे हो through, are proportional to their chemical equivalent. वो किसके प्रोपोर्शनल है, chemical equivalent, atomic mass of metal upon number of electron required to reduce the cation. ठीक है, तो एक बार सिंपली वे में मैंने लिखी हुई है तो समझ लो जरा। तो अगर same amount of electric charge is pass through the different electrolyte, अलग अलग इलेक्ट्रोलाइट, मान लो आपने एक ये ले लिया जिंक सल्फेट का इलेक्ट्रोलाइट, एक ले लिया कॉपर सल्फेट का, इनको सीरीज में ऐसे लगा दिया भाई, जब सेम चार्ज कर रहे हो तो पॉजिटिव निगेटिव में लगा के ये बैटरी लगा के हमने सेम कर दिया। तो then amount of substance deposited liberated is directly proportional to its equivalent weight. तो अब देखो जरा ये मास ऑफ जिंक कितना होगा, हमने फर्स्ट लॉ में पढ़ा था जेड इंटू क्यू है ना, क्यू ये हो गया, ठीक। तो जेड क्या है, जेड क्या है, ई बाई एफ, मैंने ई बाई एफ लिखवाया था ना, इक्विवेलेंट वेट अपॉन एफ क्या है, charge of one mole of electron, तो ई बाई एफ ये रहा है ना। उसी तरह मास ऑफ कॉपर कितना, कॉपर का कितना मास डिपॉजिटेड होगा, Z Q E by F Q. अब जब हमने दोनों को किया तो ये क्या आया है, ये आया mass of zinc upon mass of copper deposited, तो क्या है इक्विवेलेंट वेट ऑफ जिंक और इक्विवेलेंट वेट ऑफ कॉपर। ठीक है, ये लिखा इस इक्विवेलेंट वेट, यही तो था ना, through the solution are proportional to their chemical equivalent weight. समझ में आ गया बच्चों? चलो अब आगे पढ़ लो ज़रा थोड़ा सा, ये एक मिनट, इन्होंने प्रोडक्ट ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस बता रखा है दो पेज में, उसके बाद हमारी बैटरी शुरू हो जाती है। ठीक है, तो कोई बात नहीं, अब शुरू, हाँ ये, हाँ, there were no constant current source available during Faraday's time. तो फराडे के टाइम पे कोई कांस्टेंट करंट नहीं था सोर्स, है ना, काफ़ी पुरानी बात है। The general practice was to put a coulometer, a standard electrolytic cell for determine the quantity of electricity, पता लगाने के लिए। अब तो पता चल जाता है सब इजीली कितना क्या लगाना है current. Electricity pass from the amount of metal, generally silver और कॉपर, डिपॉजिटेड और consume. However coulometer are now obsolete and we now have constant current. अब तो current available and the quantity of electricity pass given Q is equal to I T, ये मैंने बता ही दिया था।
Q is the coulomb and I is the ampere and T is in the second. The amount of electricity यानी कि और charge required for the oxidation और reduction depends on the stoichiometry of electrode reaction. किस पे डिपेंड कर रहे हैं? स्टोक्योमेट्री पे, है ना। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये सिल्वर है, ए जी प्लस, एक इलेक्ट्रॉन के लिए ए जी बना देगा, ठीक है, ठीक। अब देखो one mole of the electron is required, एक मोल, एक, ये एक मोल, एक मोल, ये आगे एक है ना, ये दोबारा देख लो जरा, ये, ये इसके आगे एक है ना, ये एक मोल है, ऐसा तो है नहीं ये सिल्वर का एक एटम है बस, है ना, या एक खाली इलेक्ट्रॉन है, ये तो वन मोल हो गए। Required for the reduction of one mole of silver ion, एक मोल इलेक्ट्रॉन एक मोल सिल्वर के रिडक्शन के लिए responsible. We know that charge on one electron is equal to, कितना चार्ज होता है एक इलेक्ट्रॉन पर, one point six zero two one into ten के बाद nineteen coulomb. Therefore the charge on one mole of electron is equal to N A Avogadro number. Avogadro number कितने, एक मोल में कितने होते हैं एटम, six point zero two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री मोल पर, है ना, पर मोल। वन पॉइंट सिक्स टू वन इसको मल्टीप्लाई कर दिया तो जो कुलाम कितना आया है, यह है नाइन सिक्स, जो मैंने nine six five double zero लिखा था, तो राउंड फिगर में इन्होंने इतना कुलाम लिख दिया, ठीक। The quantity of electricity is called, इसको बोलते हैं जो क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी फेराडे, ये एक एफ बन गया, ये faraday one F, and is represented by the symbol of F, ये symbol of F. Approximate calculation one faraday हम nine six five double zero coulomb लिख सकते हैं पर मोल, ठीक है। For the electrode reaction M G two plus plus two electron, ये जो एम जी, ये जो मैग्नीशियम का जो रिडक्शन हो रहा है M G two plus plus two electron, फिर एम जी बन रहा है, ए एल थ्री प्लस तीन इलेक्ट्रॉन तब एल्यूमिनियम बन रहा है। तो देख लो it is obvious that one mole of M G two plus, एक मोल, इसके आगे एक ही तो है ना, इसके आगे क्या है, एक मोल एम जी टू प्लस को एंड एल्यूमिनियम थ्री प्लस को required two mole of electron. इनको कितने चाहिए, दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, टू, दो मोल इलेक्ट्रॉन चाहिए, इनको तीन मोल इलेक्ट्रॉन चाहिए electron respectively. The charge pass through the electrolytic cell, जो चार्ज पास होगा through the electrolytic cell during the electrolysis is equal to the product of current in ampere, है ना, चार्ज जो पास होगा current in ampere and time in second, Q equal to I T, आपने पत, है ना पढ़ाई है। In commercial production of metal की बात करें, अगर हम कॉमर्शियली, जैसे हम ये सब बात कर रहे थे ना कि सी यू आएगा, सी यू टू प्लस, उसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए और क्या बन जाएगा, कॉपर बन जाएगा, ठीक है, और हमें प्योर वाला मिल जाएगा। तो production of metal current as high as पचास हज़ार एम्पियर तक are use that amount to about point five one eight F faraday per second आप यूज़ कर सकते हो, कोई आफत नहीं आएगी आपको।
तो प्रोडक्ट क्या बनेंगे, प्रोडक्ट ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस। तो इलेक्ट्रोलाइसिस के प्रोडक्ट देख लो क्या क्या है। Product of electrolysis depends on the nature of material being electrolyse. तो किस पे डिपेंड कर रहे हैं, नेचर ऑफ मटेरियल बीइंग जो इलेक्ट्रोलाइज होगा, and the type of electrode. तो जो ये टाइप, ये, ये जो इलेक्ट्रोड डाली है आपने ये इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में, तो एक तो इन पे भी डिपेंड है और अंदर क्या भरे हो इस पे भी डिपेंड है, बीइंग यूज। If the elect, देखो कोई तो बहुत अच्छा रिडक्शन पोटेंशियल है, रिडॉक्स रिएक्शन में पड़ा होगा, कोई तो रिडक्शन होना चाहता है और कोई रिडक्शन होना नहीं चाहता, तो इस पे डिपेंड होना चाहता है कि कौन रिडक्शन पोटेंशियल किसका ज़्यादा है, जो ईजिली होना, जो पहले चाहेगा वो जाएगा। ठीक है बच्चों, हाँ। If the electrode is inert, अगर इनर्ट है यानी कि प्लेटिनम और गोल्ड ये रिएक्ट नहीं करते, it does not participate in the chemical reaction, ये केमिकल रिएक्शन में, and act as a source और सिंक फॉर इलेक्ट्रॉन, केवल सोर्स या सिंक फॉर इलेक्ट्रॉन की तरह ही काम करेंगे, ये आपस में फालतू का वो नहीं करेंगे, काम में दखल अंदाजी कुछ नहीं। अगर दूसरी स-, अ, बात करें, if the electrode is reactive, अगर इलेक्ट्रोड क्या है, रिएक्टिव है, if participate in the electrode reaction, अगर ये भी रिएक्टिव है तो ये तो रिएक्ट कर लेगा इससे, इलेक्ट्रोलाइट से, है ना, तो कुछ ना कुछ। Thus the product of electrolysis may different for reactive, तो प्रोडक्ट क्या बनेगा फिर तो अलग बन जाएगा, रिएक्टिव एंड इनर्ट इलेक्ट्रोड, तो प्रोडक्ट तो फिर अलग-अलग बनेगा। तो ये प्रोडक्ट ही बताए हुए हैं, थोड़ा सा जानकारी ले-, देख लेते हैं। ठीक, अरे कहाँ गया, हाँ ये the product of electrolysis depends on the different oxidising and reducing species present in the electrolytic cell. मैंने बताया ही कि बस आप शॉर्ट फॉर्म में एक समझ लो कि भाई कौन रिड्यूस होना चाहेगा, भाई वो रिड्यूस होना चाहेगा जिसका रिडक्शन पोटेंशियल अच्छा होगा, and their standard electrode potential, वो हम देखेंगे, रि-, हमने रिडॉक्स के चैप्टर में पढ़ा भी है, वो सीरीज भी पढ़ी है, है ना। Moreover some of the electro, और भी डिपेंड करता है, ऐसा नहीं इसी पे और भी चीज़ें डिपेंड करते हैं। Some of the electrochemical process although feasible, जो इलेक्ट्रोकेमिकल प्रोसेस हैं फीजिबल हैं, स्पॉन्टेनियस मतलब हो रही हैं, are so slow kinetically that are at lower voltage these do not seem to take place. कुछ आराम से हो रही हैं और कुछ इतनी स्लो हो रही हैं, हो तो रही हैं मगर उनका इतना लोअर वोल्टेज पता नहीं चल रहा। And extra potential called over potential has to be employed, तो उन्हें क्या करना पड़ेगा, ओवर पोटेंशियल देना पड़ेगा, which makes such process more difficult to occur. तो वो थोड़ा दिक्कत तो होगी होने में। Example, if we use molten NaCl, अगर हम मोल्टन NaCl लेते हैं, the product of electrolysis are sodium metal, तो NaCl लिया आपने, तो NaCl किस में टूटा, Na प्लस और Cl माइनस में टूटा, तो Na प्लस ये कहाँ चला गया, निगेटिव की तरफ, तो सोडियम मिल गया, और Cl माइनस कहाँ चला गया, पॉजिटिव की तरफ, तो क्या मिल गया, Cl2 गैस मिल गई। ये ये बता रहे हैं जनाब। Here we have only one cation sodium है, and which is reduce at the cathode, ये कैथोड पे चप-, चला जाएगा, एंड एक क्लोरीन आयन है which is oxidise as anode, ये एनोड पर चला जाएगा ऑक्सीडाइज, क्योंकि और कोई है ही नहीं, किसी में कंपटीशन ही नहीं है भाई, दो एक रेस में भाग रहा है तो वही टॉप करेगा, ये भी इकला है तो वही टॉप करेगा।
ठीक है। Here we have only one cation which is reduced as cathode and which is oxidized as anode. During the electrolysis of aqueous solution of sodium chloride, अगर आपने क्या किया, एक्वस सॉल्यूशन लिया, ये जो लिया था आपने, और आपने क्या लिया, एक्वस सॉल्यूशन, एक्वस मतलब H plus O H minus भी है और क्या है, एन ए प्लस और सी एल माइनस भी है। अब एन ए प्लस जाएगा या निगेटिव पर या H प्लस जाएगा, ये देखना है, है ना। The product are N A O H. अब प्रोडक्ट क्या बन रहा है, प्रोडक्ट बन रहा है N A O H, C L two and H two, और क्लोरीन भी बन रही है और एच टू भी बन रहा है। In this case besides N A plus and C L minus ions we also have H plus and O H minus ion. ये वही बता रहे हैं जो मैंने कि ये, ये आयन है, अब तो चारों आयन है, along with the solvent molecule H two O, है ना, एच टू ओ मॉलिक्यूल के साथ। अगर कैथोड की बात करें, there is a competition between the following reduction, तो इन इनमें कंपटीशन होगा। तो एन ए प्लस एक इलेक्ट्रॉन लेगा, सोडियम बनाएगा। तो इसका ई नोट सेल जब देखा गया, यानी कि रिडक्शन पोटेंशियल देखा गया कि ये सोडियम होना चाह रहा है या नहीं, तो इसका आया minus two point seven one volt. ओहो, और H प्लस एक इलेक्ट्रॉन लेके एच टू गैस बना रहा था, तो ई नॉट सेल जब हमने देखा तो इसका जीरो पॉइंट जीरो जीरो है ना, हाइड्रोजन के लिए, तो पता ही है इसको जी। तो reduction with higher value of E naught cell is preferred, तो ये हायर है, therefore the reaction at the cathode during electrolysis is, ये वाली रिएक्शन होगी, ये वाली रिएक्शन होगी जिसका इलेक्ट्रोड रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा है, वही तो रिड्यूस होगा, तो इलेक्ट्रॉन से रिएक्ट करके हाइड्रोजन बचा। अब देखो जरा, but H plus is produced by the dissociation of H two O. H plus जो मिल रहे हैं वो किससे मिल रहे हैं, वो पानी से मिले हैं, पानी से एच टू ओ मतलब इससे एक तो H प्लस मिला है और एक ओ एच मिला है। अब ये जो ओ एच माइनस रह गए हैं, ये इनका भी तो कुछ होगा, O H minus. Therefore the net reaction at the cathode may be written as the sum of three point three three, ये three point three three and three point three four ये हो जाएगी। तो ये वन एच, ये देखो वाटर प्लस एक इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन निकल गई गैस, और ओ एच माइनस बच गए। अब सुन लो जरा, अब बारी आई कहाँ पर, अब बारी आई एनोड पे, निगेटिव कौन सा जाएगा, कौन कौन से थे, सी एल माइनस था निगेटिव, अ, वाला, और क्या था, ओ एच माइनस था, यही तो था पानी से। तो at the anode of following oxidation reaction are possible, दो, दो रिएक्शन हो सकती हैं, एक तो सी एल निगेटिव से ये इलेक्ट्रॉन ये है ना, ई नॉट सेल, इसका रिडक्शन पोटेंशियल जब हमने देखा तो ये वन पॉइंट थ्री सिक्स वोल्ट, ये तो पॉजिटिव है, बढ़िया है। और अगर हमने दूसरा ओ एच माइनस वाला देखा, टोटल रिएक्शन ये लिख दी, तो ई नॉट सेल ये जो ये था वन पॉइंट टू थ्री, अरे ये तो पॉजिटिव है मगर ये थोड़ा सा कम है। तो अब क्या बारी आई, अब जरा सुन लो, अब इसका मतलब रिडक्शन पोटेंशियल कौन होना चाहता है। अब एक और चीज़, हाँ ठीक, रिडक्शन पोटेंशियल जिसका ज़्यादा है, उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कम है, या फिर जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा है उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, रिडक्शन पोटेंशियल कम है, उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ज़्यादा है। तो इसका मतलब ऑक्सीडाइज होना क्या चाहेगा, ऑक्सीडाइज होना चाहेगा ये चीज़, ये चीज़, ये ऑक्सीडाइज होना चाहेगा। ये O2 में फोर एच प्लस फोर इलेक्ट्रॉन है ना, ये ऑक्सीडाइज होना चाहेगा। क्यों? क्योंकि कैथोड पे क्या हो रहा था, कैथोड पे हो रहा था रिडक्शन, कैथोड पे हो रहा था रिडक्शन, और एनोड पे क्या हो रहा था, एनोड पे होना है ऑक्सीडेशन। तो ऑक्सीडेशन उसका होगा जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ज़्यादा होगा। तो यहाँ पर क्या कौन चीज़ जाएगा, फिर ये ओ एच माइनस मतलब ओ टू में निकल जाएगी ओ टू। अब ज़रा समझ लो, देख लो क्या दिक्कत है। अब अ, देखो the reaction at anode with lower anode is preferred है ना, कम इलेक्ट्रोड या preferred, and therefore water should get oxidise, पानी जो है ऑक्सीडाइज हो जाए in preference to chlorine minus, chlorine minus के according. But however on account of over potential of oxygen, अगर ओवर पोटेंशियल ऑफ ऑक्सीजन की वजह से रिएक्शन 3.36 ये जो है ये प्रेफरेंस प्रीफर करेगी। Thus the net reaction में भी समराइज एज, तो N A C L, N A plus C L minus में टूटा, ठीक है। कैथोड की तरफ की बात करें तो किस कौन सी निकल रही है, निकल रही है, एच टू निकल रही है, ठीक है जी। ये देख लो ज़रा एक बार और नज़र मिला लो कौन सी निकल रही है, एच टू निकल रही है, ये एच टू है ना, एच प्लस जाएगा क्योंकि इसका रिडक्शन पोटेंशियल अच्छा था। और, और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या है, क्लोरीन माइनस, क्यों क्लोरीन माइनस ये और सी एल टू बन जाएगी और एक इलेक्ट्रॉन बच जाएगा। तो अगर हम नेट रिएक्शन की बात करें तो ये थोड़ा सा ज़्यादा ही वो हो रहा है गड़बड़, ये हाँ ये, ये साफ कर देते हैं ज़रा थोड़ा, ठीक। तो नेट रिएक्शन की बात करें तो N A C L water में अब ये हाइड्रोजन निकल गई और क्लोरीन निकल गई, तो क्या बचा, एन ए प्लस बचा, ओ एच माइनस, बेचारे दोनों आपस में बना के एन ए ओ एच बना लेंगे। तो आपसे ये भी पूछा जाता है एसिडिक होगा या बेसिक होगा बाद में solution. The standard electrode potential replace by electrode potential given by the Nernst equation के through to take into account of the concentration effect. During the electrolysis of sulfuric acid the following process are possible at the anode. तो अगर हम बात कर रहे हैं इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड की, तो following process are possible at anode की बात करें तो ये देखो जरा एनोड पे क्या होगी, टू एच टू से O two plus four H plus four electron, E naught cell कितना वन पॉइंट टू थ्री वोल्ट दिया हुआ है पानी का। और अगर हम बात करें और ये सल्फेट की बात कर रहे हैं तो ये एच टू ओ टू में और टू इलेक्ट्रॉन, ये कितना है वन पॉइंट नाइन सिक्स वोल्ट। एक मिनट ज़रा, अच्छा तो ये कितना था वन पॉइंट टू थ्री, अब ज़्यादा किसका है वन पॉइंट नाइन सिक्स। तो फॉर डाइल्यूट सल्फ्यूरिक रिएक्शन थ्री पॉइंट थ्री एट, तो डाइल्यूट के लिए क्या है थ्री पॉइंट थ्री एट फॉलो होगी।
But at higher concentration of sulphuric acid, और हायर कंसंट्रेशन के लिए क्या होगी, रिएक्शन 3.39 प्रीफर होगी, ये प्रीफर होगी। अच्छा ये याद रख लेना है ना, ये याद रख लेना, ये पूछी जा सकती है। तो यहाँ NCERT में थोड़ी शॉर्ट में दी हुई है, लेकिन ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मैंने बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं किया, थोड़ा सा आ जाता है, ठीक है। तो दो तीन चीज़ें याद रख लेना, क्वेश्चन मैं बोल देता हूँ तो थोड़ा देख लेना, शायद, अ, बैक एक्सरसाइज में भी होगा। एक तो प्रोडक्ट, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट ये है बताओ, यही तो है। तो प्रोडक्ट बताओ जरा, मोल्टन स्टेट में NaCl को, फिर एक्वस स्टेट में NaCl, फिर कंसंट्रेटेड H2SO4 लेंगे अगर तो क्या प्रोडक्ट बनेंगे, और एक है डाइल्यूट। ये NCERT में दिए हुए हैं, तो ये बहुत डीपली पता ही नहीं है, बस इतना बता दिया है ना, डाइल्यूट में क्या क्या प्रोडक्ट बनेंगे, ठीक है। अब जो नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं वो है बैटरी। तो बैटरी किसका टाइप है, ये टाइप ऑफ गैल्वेनिक सेल है ना, गैल्वेनिक सेल। तो क्या करता है, केमिकल एनर्जी होगी जो आपने देखी होगी, ये घर की सेल है ना, ये ये सेल होती, तो इसमें पॉजिटिव होता है, पॉजिटिव क्या होता है, कैथोड होता है, है ना, गैल्वेनिक सेल में तो। और ये, ये, ये क्या होता है, ये चारों तरफा, ये, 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 ये चारों तरफा क्या होता है, ये होता है एनोड, जिंक का कप। तो हमें इसमें बैटरी में मैं आपको बता दूँ बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे, केवल हम रिएक्शन की तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे कि क्या रिएक्शन हो रही है। तो केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में होती है, तो बस ये याद रख लो, है ना। और ये कितनी है एक बार देख लेते हैं। अच्छा ठीक है, ओके, कोरोजन, ठीक ठीक। तो ज़्यादा बड़ा टॉपिक बचा नहीं है, अब हमारा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री चैप्टर एंडिंग की तरफ जा रहा है। तो बैटरी की बात करें तो वही बैटरी क्या क्या है, बैटरी के लिए अच्छा मैंने थोड़े से पॉइंट लिखे थे, आप ज़रा एक बार देख लो। तो बैटरी क्या क्या है, तो बैटरी दो टाइप की हैं ये, कौन कौन सी, एक तो प्राइमरी सेल, एक सेकेंडरी सेल। प्राइमरी सेल नाम से पता चला होगा नॉन रीयूजेबल, दोबारा यूज़ नहीं होगा उसका। नॉन रिचार्जेबल, बस एक वन टाइम रिचार्ज किया और ख़त्म, बस जितने भी चलनी है। और इरिवर्सिबल है, रिवर्सिबल प्रोसेस नहीं चलती रहती, ठीक है, ठीक है, या ठीक। और कौन कौन से हैं, ड्राई सेल है और मरकरी सेल है जो घड़ी वगैरह में लगती है, है ना। तो ये तो बस ठीक है। अब देख लो, अब दूसरी है secondary cell. Secondary cell reusable, जितनी अच्छी दोबारा से यूज़ हो करी जा सकती, रिचार्ज करा जा सकता है। सेकेंडरी सेल उतनी अच्छी मानी जाए जो जितनी बार रीयूजेबल हो रही, रिचार्जेबल हो रही, रिवर्सिबल प्रोसेस चलती है। और जैसे लेड स्टोरेज बैटरी और निकल कैडमियम बैटरी, ये हम पढ़ेंगे आगे, है ना। तो इन्वर्टर वगैरह की बैटरी कौन सी होती है, सेकेंडरी होती है, चार्ज हो जाती है ना। तो चलो ठीक है बच्चों, ए हाँ Any battery actually it may have one or more than one cell connected in series. तो बैटरी क्या है, जो इसमें क्या हो, एक या एक से ज़्यादा सेल कनेक्ट हो रखी हैं, और cell that use as a source of electrical energy, उससे, उससे क्या मिले हमें, केमिकल एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी इज बेसिकली एक गैल्वेनिक सेल है, जहाँ पर chemical energy of the redox reaction is converted into electrical energy में कन्वर्ट हो जाती है। However for a battery to be practical use it should be reasonable light. तो अगर आप भाई बैटरी चाह रहे हो तो अच्छी खासी चमकता होनी चाहिए, compact, compact and its voltage should not be very appreciable during its use. ऐसा ना हो कभी बहुत तेज़ हो रही है कभी हल्की हो रही है, है ना, छोटे साइज में हो तो अच्छे से अच्छा। There are mainly two type of battery, दो टाइप की हैं। एक वर्ड दिया हुआ है यहाँ पे प्राइमरी बैटरी, तो मैंने प्राइमरी बैटरी के बारे में आपको बता दिया है। तो एक तो ये समझ लो ज़रा, ये वाली है ना, ठीक है। तो बात करें the reaction occur only once, एक ही बार रिएक्शन होती है, and after use over a period of time, जब एक बार आप यूज़ कर लेते हो, जितने भी दिन में ख़राब होनी है जो भी, बिकम्स डेड, डेड बैटरी क्या हो जाएगी, डेड हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, and can not be reuse, दोबारा रीयूज नहीं आएगी। The most familiar example of this type is the dry cell, जो आप मोस्टली फैमिलियर हो इससे, तो वो कौन सा है, Leclanche cell after it discovery, which is use commonly in our transistor में और क्लॉक, है ना, घड़ियों में यूज़ करी जा रही है। एक मिनट, हमने, हाँ हाँ ठीक है। The cell consist of a zinc container, किसकी बनी होती है, zinc container, that also act as a anode. ये जिंक कंटेनर है, ये, ये कैसे यूज़ कर रहा है, ये तो कर रहा है जिंक कंटेनर एनोड की तरह, ठीक है जी, ये इतना कर लेते हैं चलो। And the cathode is a carbon graphite, और कैथोड क्या कर रहा है, ये कार्बन ग्रेफाइट की तरह, कार्बन ग्रेफाइट ये किसकी तरह वर्क कर रहा है, ये कर रहा है कैथोड की तरह। Rod surrounded by a powder manganese dioxide, यहाँ पे क्या है, किससे सराउंडेड है ये, powder manganese dioxide and carbon, ये कार्बन ब्लैक अमोनियम क्लोराइड का पेस्ट है। The space between the electro, electro is filled with a moist paste of ammonium chloride, ammonium chloride का भरा हुआ है, जिंक क्लोराइड का भरा हुआ है। The electrode reaction are complex, electrode पे जो रिएक्शन है वो कॉम्प्लेक्स है, मगर इजीली दिखाई है किसका रिडक्शन और किसका, अ, ऑक्सीडेशन हो रहा है, आपको केवल इतना देखना है। But they, uh, can be written approximately as follow. Anode पे क्या हो रहा है, एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है, ठीक है, तो जिंक से जिंक प्लस टू में बन रहा है ये, ये याद रखना, जिंक से एनोड ये, ये जिंक से जिंक प्लस टू में बन रहा है। और कैथोड पे M N O two, M N का मैग्नीज का प्लस फोर से जा रहा है एम एन ओ और ओ एच में, ठीक है। ये रिडॉक्स रिएक्शन के अकॉर्डिंग बैलेंस है और बैलेंस कर लेना, देख लेना, उससे कोई दिक्कत नहीं, फिलहाल आप बस इतना समझ लो।
ठीक है, मैग्नीज प्लस फोर से प्लस थ्री में जा रहा है, तो रिडक्शन हो रहा है, सही है। In the reaction at cathode manganese is reduced from the plus four oxidation state to plus three में जा रहा है। Ammonia produce in the reaction form a complex, जो अमोनिया बनेगी, अमोनिया क्लोराइड है ना, जो अमोनिया बनेगी वो जेड विद कॉम्प्लेक्स बना रही जेड एन प्लस प्लस से to give Z N N H three four whole two, ये है ना टू आयंस। तो अमोनिया बनती है, ये कॉम्प्लेक्स बन जाता है, तो जब तक चलनी है चल जाएगी। The cell has a potential, इसका जो पोटेंशियल है वो याद रख लेना, वो है 1.5 वोल्ट। किसका? ये जिंक वाली, जिसका एनोड तो जिंक है और ये कार्बन का कैथोड लिया हुआ था। ठीक है बच्चों, तो कितना है 1.5 वोल्ट। अब दूसरी सेकंड सेल की बात करें, मरकरी सेल, सेकंड सेल है mercury cell, suitable for low current devices like hearing aid, मतलब जो सुनने वाले कान के वे होते हैं ना, ये कान के हियरिंग नहीं होते, ये ये तो इसमें लगे होते हैं। वॉचेस, घड़ियाँ, it is consist of zinc mercury amalgam Z N H G है ना, अमलगम एज एनोड, तो ये Z N H G as anode, तो एनोड है ये, ठीक है जी। तो ये क्या लिया हुआ है, जेड एन एच जी, ठीक है, ये रही इसका, है ना, ये जेड एन एच जी, ठीक। चलो अब देखते हैं आगे। Consist of zinc mercury amalgam as anode and a paste of mercury oxide HgO and carbon as the cathode। तो कैथोड पे HgO और किसका, कार्बन का लिया हुआ है। The electrolyte is a paste of KOH, जो इलेक्ट्रोलाइट है KOH and zinc oxide लिया हुआ है। The electrode reaction for the following, तो ये रिएक्शन है, देखो एनोड पे जिंक किसमें जा रहा है, जीरो से लेके जेड एन ओ मतलब प्लस टू में जा रहा है। और कैथोड की बात करें, मरकरी का जो ऑक्साइड है तो ये प्लस टू से एच जी जीरो में जा रहा है, ठीक है, तो रिडक्शन हो रहा है, तो सही है। चलो ये हमने पढ़ ही लिया था। तो ये वॉचेज है commonly use mercury cell, the reducing agent is zinc and the oxidising agent is mercury second oxide, ठीक है, मरकरी सेकेंड ऑक्साइड, ठीक है। चलो अब the overall reaction represented Z N H G, Z N ये मरकरी, ये एच जी ओ जिंक ऑक्साइड और एच जी, ये टोटल की रिएक्शन हो गई। The cell potential is approximately 1.35 volt, 1 point उसका तो 1.5 था, ये है 1.35 वोल्ट, मतलब उससे भी कम है जो हमने पहले पढ़ी थी, ठीक है जी। And remains constant during its life as overall reaction does not involve any ion in solution whose concentration can change during its life time. चलो ठीक है, अब ये सेकेंडरी बैटरीज पढ़ते हैं, तो पहले इनकी शक्ल देख लो जरा। ये जो इन्वर्टर वगैरह की बैटरी होती है, द लेड स्टोरेज बैटरी, ये देख लो। तो इसमें क्या भरा जाता है बीच में, 38% सल्फ्यूरिक एसिड होता है, ये देखो बीच में होता है ये, अरे तीस अड़तीस है ना, चलो जो भी है, 38% सल्फ्यूरिक एसिड। एनोड पे लेड से लेड प्लस टू बन रहा है, और ये रिवर्सिबल रिएक्शन होती है, उल्टी हो जाती है। और क्यों? क्योंकि चेंज होता रहेगा ना, क्या होगा मतलब चार्ज होता, रीयूजेबल है, रिचार्जेबल है।
तो पी बी ओ टू यानी कि लेड प्लस फोर से किस में चला जाता है, प्लस टू में चला जाता है, और ये रिएक्शन चेंज भी होती रहती है, ठीक है। इसके बाद निकल और कैडमियम की है, बहुत आसान है, चलो ठीक है थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है, मतलब देखो ये, हाँ secondary battery, a secondary battery cell after use can be recharge, recharge हो सकती है by passing current through it in the opposite direction, ठीक है, जब चार्ज करनी हो अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा, so it can be use again, तो दोबारा हो जाएगी। A good secondary cell can undergo a large number of, वो सेकेंडरी सेल अच्छी मानी जाएगी जो डिस्चार्ज हो रही है और फिर चार्जिंग साइकिल जिसका बहुत ज़्यादा है, उतनी जितनी ज़्यादा चार्ज हो सकती है। भाई एक बार चार्ज हुई फिर डिस्चार्ज हो गई, फिर एक बार चार्ज हुई फिर डिस्चार्ज, तो जितने ये साइकिल लेगी उतनी अच्छी मानी जाएगी। The most important secondary cell is the lead storage battery, commonly use in the automobile में यूज की जा रही है एंड इन्वर्टर में। It consist of a lead anode बना होता है and a grid of lead packed with lead oxide as a cathode, ठीक है, तो लेड पैक्ड होता है लेड ऑक्साइड के साथ वो कैथोड पे, ठीक। अड़तीस percent solution of sulphuric acid is use an electrolyte, electrolyte अड़तीस परसेंट। तो एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है तो लेड पी बी जीरो से किस पे चला जाता है, पी बी प्लस टू चला जाता है, और रिडक्शन होता है पी बी प्लस फोर से चला जाता है P B S O four plus two चला जाता है। Overall cell reaction consist of cathode की बनी होती है एंड एनोड की रिएक्शन। पी बी है ना, पी बी, एक मिनट बच्चों, हाँ, lead, lead oxide overall reaction लिख दिया, सल्फ्यूरिक एसिड लेड सल्फेट में बना और एच टू, तो ये याद रख लो लेड जीरो से प्लस टू में जा रहा है और लेड ऑक्साइड में पी बी ओ टू में प्लस फोर से किस में रिडक्शन हो रहा है, प्लस टू में हो रहा है, बस इतना बहुत है। On charging the battery the reaction is reverse हो जाती है, जब चार्ज करने तो रिवर्स हो जाएगी, तो आयंस वो चलते रहते हैं, है ना, चलते रहते हैं, ऑक्सीडेशन रिडक्शन वो प्रोसेस चलती रहती है। On anode and cathode is converted into P V and P V O two, तो उल्टा हो जाता है, ठीक है। तो ये देख लो negative plate lead grid with spongy lead है ना, ये निगेटिव प्लेट है ये, है ना, ये, ये, और ये पॉजिटिव प्लेट है, ये, ये पॉजिटिव प्लेट है, positive plate lead grid filled with P B O two, और ये लेड लगा हुआ है, अड़तीस परसेंट सॉल्यूशन है सल्फ्यूरिक एसिड का। अब जरा एक और देख लो, फिर उसके बाद हम फ्यूल सेल्स पढ़ते हैं। फ्यूल सेल्स क्या है, तो ये क्या है जनाब, पॉजिटिव प्लेट, ये देखो इतनी सारी पॉजिटिव प्लेट, फिर एक सेपरेटर है, निगेटिव प्लेट लगी हुई है, ये नज़र आ रही होगी आपको, ठीक है। A rechargeable nickel cadmium cell in a jelly roll arrangement and is separated by a layer soaked in a moist sodium और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड भरा हुआ होता है, ठीक है जी। तो पढ़ा दो जरा हमें, ठीक। Important secondary cell is the nickel cadmium cell, ये कौन सी है, निकल कैडमियम सेल है।
Which has longer life than the lead storage cell but more expensive, बहुत महंगी है, चलती तो ज़्यादा है। To manufacture. We shall not go into details of working of the, इसमें नहीं जाएं, electrode during chargeable and dischargeable. Overall reaction लिखी हुई है इन्होंने। कैडमियम जीरो से, मतलब हमारे सिलेबस में एक्चुअली में बहुत ज़्यादा है भी नहीं। तो एन के लिए प्लस थ्री से किस में जाता है, प्लस टू में जाता है। एन आई ओ एच का होल थ्राइज है, और ये आप क्या कर सकते हो, बैलेंस कर सकते हो, और ज़रूरत है नहीं खास, अगर रेडॉक्स से सीखा है तो कोई दिक्कत नहीं। अब फ्यूल सेल टॉपिक बचा हुआ है, और क्या है, कोरोजन बचा हुआ है, ठीक, चलो तो कोई बात नहीं। हाँ, फ्यूल सेल पढ़ते हैं। तो फ्यूल सेल्स क्या है, इधर से हाइड्रोजन दिया, इधर से ऑक्सीजन दिया, ये वाटर बन गया, एनोड ये है और ये कैथोड है, ये देख लो ये कैथोड है और ये क्या है, एनोड है। तो fuel cell using H two O two produce electricity, तो क्या होगी, इलेक्ट्रिसिटी का बन निकलेगी हमारी। आजकल बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट भी हो गई क्योंकि पॉल्यूशन भी बढ़ता जा रहा है। जो आप हाइड्रोकार्बन वगैरह से एनर्जी लेते हो वो बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस पॉल्यूशन कर रही हैं। तो हम कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चाह रहे हैं कि हमें ऐसा मिले फ्यूल जो pollution. Production of electricity by thermal plant, thermal plant के दौरान is not a very efficient method नहीं है, and is a major source of pollution. Pollution बहुत फैला रहा है। इस सच प्लांट की बात करें, the chemical energy heat of combustion of fossil fuel, coal, gas और ऑयल इज फर्स्ट यूज फॉर, पहले क्या हो रहा था, कन्वर्टिंग वाटर इनटू, देखो अब देखो फॉसिल फ्यूल हम ये लेते हैं, कोल, गैस, ऑयल, तो पहले क्या करता है, कन्वर्टिंग, कन्वर्ट करता है water into high pressure steam में बनाता है। This is then use to run a turbine. अब फिर क्या होती है, मतलब समझ रहे हो, फॉसिल फ्यूल से क्या करेगा, ये पानी को किस में करेगा, water into high pressure, high pressure steam में करेगा, और फिर इससे क्या चलाएगा, ये चलाएगा टरबाइन, है ना, तब जाके, अ, टरबाइन टू प्रोडक्ट इलेक्ट्रिसिटी मिलेगी हमें। अब we know that a galvanic cell directly convert, अब जो गैल्वेनिक सेल जो हमने पढ़ी है उसका मकसद ही क्या है, उसका इंपॉर्टेंस क्या है भाई, उससे जो एनर्जी मिलती है हमें केमिकल एनर्जी से, convert chemical energy into electricity जो मिलती है इज हाईली एफिशिएंट होती है। It is now possible to make such cell in which reactant are fed continuously. इधर से रिएक्टेंट डालो हाइड्रोजन, इधर से ऑक्सीजन डालो, to the electrode and product are removed continuously, और प्रोडक्ट निकालते जाओ continuously from the electrolyte compartment. Galvanic cell that are designed to convert the energy of the combustion of fuels like hydrogen, methane, methanol, etc directly into electrical energy. Directly electrical energy हमें मिल जाएगी, कोई पॉल्यूशन नहीं, कोई नौटंकी नहीं, कुछ नहीं। One of the most successful fuel cell uses the reaction of hydrogen. जो मोस्ट सक्सेसफुल सेल है फ्यूल सेल, तो reaction of hydrogen with oxygen, तो रिएक्शन ऑफ ये हाइड्रोजन, इधर से ऑक्सीजन टू फॉर्म वाटर, क्या बनता है, वाटर बनता है।
The over the cell was use to for providing electrical power in Apollo space programme में इलेक्ट्रिकल पावर ये देखा गया था, तो करी हुई भी है, मतलब कि ये प्रैक्टिकली कंफर्म्ड हो चुका है, पास है गवर्नमेंटेड। ये हम गैल्वेनी, ऐसा नहीं कि एनर्जी अभी हम यूज़ नहीं कर सकते। The water vapour produce during the reaction were condensed and added to the drinking water supply for the astronauts. In the cell, hydrogen and oxygen are bubbled through porous carbon electrodes into the concentrated aqueous sodium hydroxide solution लेंगे। Catalyst likely fi-, uh, like finely divided platinum और palladium metal are incorporated, ये सब पढ़ लेना, बस ये कैथोड पे ध्यान रखो। ऑक्सीजन ये जीरो से किस में पहुंच रहा है, ये माइनस टू में, ये क्या हो रहा है, रिडक्शन होता है कैथोड पर। और एनोड पे क्या होता है, ऑक्सीडेशन। तो एच टू जीरो से किस में पहुंच रहा है, प्लस वन में, वाटर बन रहा है, ठीक है। Overall reaction being H two O two, ये क्या बन जाएगा, वाटर बन जाएगा, ठीक है। तो अब देख लो जरा थोड़ा सा क्या है। The cell run continuously as long as the reactant are supplied, तो सेल चलती रहेगी जब तक रिएक्टेंट आप देते रहोगे। Fuel cell produce electricity, fuel cell क्या मिलती है, electricity with an efficiency of सत्तर percent compare to thermal plant, whose efficiency कितने परसेंट है थर्मल प्लांट की, चालीस परसेंट है। मेन बात है पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा होता है, चालीस परसेंट एफिशिएंसी है, यहाँ तो फ़ायदा ही फ़ायदा है ना। There has been tremendous progress in the development of new electrode material, better catalyst and electrolyte for increase the efficiency of, मतलब अभी बहुत ज़्यादा और भी हमें डेवलप करनी है, ये बता रहे हैं। These have been use in the automobile on an experimental basis, ये हो रही हैं ऑटोमोबाइल में, मतलब अभी भी फिलहाल भी गवर्नमेंटेड अप्रूव्ड हैं। Fuel cells are pollution free हैं। In and in view of their future importance a variety of fuel cell have been fabricated and try, और भी इनके प्रैक्टिकल चलते जा रहे हैं। अब ये ना लास्ट टॉपिक है हमारा कोरोजन। तो कोरोजन ज़रा पढ़ते हैं, अब तो बहुत ज़्यादा कोरोजन की ज़रूरत नहीं है हमें बहुत डीप जाने की, तो हम पढ़ लेते हैं क्या क्या है। बस ऐसे समझ लो, ये जो आपकी मेटल है, ये मेटल है, ठीक है, तो इ-, यहाँ पर एक पोर्शन कैथोड एनोड बन जाता होगा। तो एफ ई से जो ये मेटल है, एफ ई से क्या बना रही है, देखो मेटल है, एफ ई से एफ ई टू प्लस बना रही है, फिर ऑक्सीजन तो है ही, तो फिर क्या बना रही है, एफ ई टू ओ थ्री। तो एफ ई से किस में टूट रही है, एनोड कैसे बन रहा है, एफ ई टू प्लस, ठीक है, और एफ ई प्लस टू से कहाँ में जा रही है, एफ ई टू ओ थ्री में, ठीक है, ध्यान रहेगा। एफ ई से F E two plus two electron, ये ऑक्सीडेशन देखो, एफ ई से F E two plus two electron, reduction में ओ टू ऑक्सीजन जो जीरो से है वो पानी से बना के ये माइनस टू में रिडक्शन भी हो रहा है, तो ऑक्सीडेशन है। और एटमॉस्फेरिक ऑक्सीडेशन देखो, एफ ई टू प्लस से F E two O three plus three में पहुंच जाएगी, है ना, प्लस टू से प्लस थ्री में पहुंच रही है ये, ठीक है। Further F E two plus oxide है, एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन, ऑक्सीजन लेके एफ ई टू ओ थ्री में बना लेता है ये आयरन। अब ये आयरन था, ये मेटल थी, ये एफ ई एफ ई टू प्लस में पहुंचा, फिर इसने फर्दर और क्या बना लिया, F E two atmospheric oxygen में F E two O three बना लिया, एनोड पे टू एफ ई से एफ ई टू प्लस, ठीक है। तो ये देखो E naught cell F E two plus से एफ ई मतलब माइनस फोर फोर, ये क्या है, रिडक्शन पोटेंशियल, रिडक्शन पोटेंशियल। तो इसका मतलब आप देखो जरा, इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कितना हो गया, एफ ई से एफ ई टू प्लस जाना चाह रहा है प्लस फोर फोर, खुद चला जाएगा, ठीक है। तो बस समझ लेना, कोई दिक्कत नहीं है। अब थोड़ा सा चलो पढ़ लेते हैं दो चार लाइनें, ठीक। तो बहुत ज़्यादा इसमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत है नहीं। कोरोजन, कोरोजन क्या हो, जंग लगना, एक तरह से रिएक्शन किस प्रेजेंस में। आयरन की बात करें, लोहे की बात करें तो जंग लगना जो होता है, rusting example. Slowly coats the surface of a metallic object, तो मेटल है उसके ऊपर एक क्या हो जाता है, कोटिंग जम जाती है विद ऑक्साइड और other salt of the metal, किनके ऑक्साइड या फिर other salt of metal. The rusting of iron, जंग लगना आयरन का। टर्निशिंग ऑफ सिल्वर, सिल्वर भी तो काली सी हो जाती है। Development of green coating, copper के ऊपर ग्रीन कोटिंग लग जाती है। Bronze are some of the example of corrosion है। It causes enormous damage to building, तो इससे ये नहीं केवल हमें पढ़ना है, इससे तो बहुत ज़्यादा करोड़ों का नुकसान होता है गवर्नमेंट को, ये जो पुल वगैरह। Damage to building, bridges, ship and all object made of metal, specially that of the iron. We loss crores of rupees every year on the account of, समझ रहे हो, करोड़ों रुपए अगर खर्च हो रहा है, नुकसान हो रहा है, तो हमें फिर थोड़ा सा पढ़ने की ज़रूरत भी है। इन कोरोजन की बात करें, metal is oxidise by loss of electron, तो कोरोजन में मेटल किस में हो जाती है, मैंने क्या बताया था, एफ ई से एफ ई टू प्लस बन रहा है। And formation of oxide, oxide बना लेती है ये एफ ई टू ओ थ्री फिर, है ना। Corrosion of iron commonly known as rusting, generally हम कोरोजन को रस्टिंग बोल देते हैं। Occur in the presence of water और एयर की प्रेजेंस में, फ्री में मिलती है, बहुत मिलती है, मेटल बाहर रख दो, छत पे रख दो अपना दरवाज़ा लोहे का, तो धूप भी मिलेगी, पानी भी मिलेगा, एयर भी मिलेगी, तो रिएक्शन हो ही जाएगी। The chemistry of corrosion is quite complex है, वैसे it may be consider as essentially as an electrochemical phenomena. At a particular spot पे of an object made for iron oxidation, एक पर क्या मिल जाएगा, ऑक्सीडेशन भी हो जाएगा पर्टिकुलर स्पॉट पे, and that spot behave as anode and we can write, ये एनोड पे ये रिएक्शन हो रही है, ठीक है, और ये एनोड पे ये हो रही है, रिडक्शन भी हो रहा है, एटमॉस्फेरिक ऑक्सीडेशन से मिला के एफ ई टू ओ थ्री भी बन रहा है, ये देखो। और कैथोड पे ये देख लो जरा, oxygen O two four H plus, ये और ये, ये देखो, ये देखो one point two three, cathode पे भी रिएक्शन हो जाएगी, पॉजिटिव है ना। ओवरऑल रिएक्शन इन्होंने two F E plus O two plus four H plus F E two, ये देखो ऑक्सीडेशन हो गया है, E naught cell one point six seven volt.
ठीक है, मतलब कि हो जाएगी। अब जरा देख लो, the ferrous ion are further oxidise by atmospheric oxygen. देख कर समझ लो जरा ये क्या बोल रहे हैं। तो फेरस आयन जो है ना F E two plus further oxidise हुए atmospheric oxygen to ferric ion में बल जाएंगे, which comes out as a rush in the form of hydrated ferric oxide F E two O three में बाद में कन्वर्ट हो जाएंगे, डॉट जो भी पानी है X H two O, and with further production of hydrogen ion, और ये चलती रहेगी process. Prevention of corrosion is of prime importance, मतलब प्र-, अ, हमें प्रिवेंट करना है। It not only saves money, ये ऐसा नहीं कि केवल पुल उल ही, अ, या लोहे की चीज़ पटरियाँ ये सब हो रही हैं ये, but also help in preventing accident भी हो रहा है। अब अगर मान लो एक ब्रिज है और उस पे से बस वस निकल रही है और वो हल्का हल्का कमज़ोर होता जा रहा है, जो कि अभी कहीं पर शायद बिहार वार में हुआ था, तो उससे क्या होगा, कोरोजन होते होते प-, नुकसान भी तो इंसानों का भी तो, सच एज ब्रिज कोलैप्स और failure of a key component due to corrosion. One of the simplest method of of preventing corrosion is to prevent the surface of the metallic object. तो भाई इसे क्या, क्या करना है, अगर ये मेटल है तो इसके ऊपर कोटिंग कर दो, बस होने की नहीं reaction to come in contact with the atmosphere. This can be done by covering the surface with paint कर दो और बाई सम केमिकल से पेंट कर दो, bisphenol. Another simple method is to cover the surface by other metal जैसे टिन है, zinc E T C that are inert और react to save the object. An electrochemical method is to provide a sacrificial electrode of another metal, magnesium और zinc, which corrode itself but save the object. ठीक है, तो अब ये जरा हाइड्रोजन इकोनॉमी पढ़ लो, क्या कह रहे हैं हाइड्रोजन इकोनॉमी। तो हाइड्रोजन बसेस वगैरह चल रही है ना आजकल, तो कहीं कहीं पर। तो at present the main source of energy क्या हो गया, that is driving our economy is fossil fuels such as coal, oil E T C, है ना। तो को-, अभी तो जो हम एनर्जी का सोर्स है वो क्या है, ये कोयल है, कोल है जो कार्बन वगैरह से, और ऑयल हैं, गैसेज हैं, पेट्रोल है ना, ये सब भरवा रहे हैं। As more, more people on the planet aspire to improve their standard of living, अब लोगों को अच्छा जीने का हो रहा है, बढ़िया जी रहे हैं, तो सारी ना एनर्जी भी बहुत चाहिए। Their energy requirement will increase. पहले पाँच सात घंटे आठ घंटे लाइट आ रही थी, अब बारह तेरह चौदह घंटे चाहिए, इन्वर्टर भी चाहिए, जनरेटर भी चाहिए, मतलब इंसान की ज़रूरतें बढ़ती जा रही हैं। In fact the per capita consumption of energy used is a measurement of the development. ठीक है, अब मतलब समझ लो फैन तो चलना ही चाहिए, कूलर भी चलना चाहिए, एसी भी चलना चाहिए, मोबाइल रिचार्ज, मोबाइल भी चलना चाहिए और कंप्यूटर भी। तो एनर्-, ये सब एनर्जी सबको चाहिए। Of course it is assumed that energy is use for the productive purpose and not merely wasted. तो ऐसा माना जा रहा है कि प्रोडक्टिव फ़ायदा हो रहा है लेकिन नुकसान भी हो रहा है, कोई नहीं, इस बात पर नहीं करते हम। We are already aware that carbon dioxide produce by जब आप फॉसिल फ्यूल को जलाते हो तो जो कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है is resulting in the green house effect, है ना। जो कवर है उसको क्या करती है, छेद कर रही है ना ओजोन का जो है ना, तो हमें वो नुकसानदायक होती है। फिर सूरज की किरणें जो यूवी रेज हैं वो इफेक्ट डालते हैं। This is leading to a rise in the temperature, अर्थ का सरफेस बढ़ता जा रहा है, causing polar ice to melt, ocean level rise, समुद्री वगैरह सब बढ़ते जा रहे हैं, बाढ़ वाड़ सब आ रही है। Therefore hydrogen can be use as a renewable and non polluting source of energy बना चुका है। हालाँकि हाइड्रोजन के साथ प्रॉब्लम क्या है कि हाइड्रोजन को स्टोर करने की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। हाइड्रोजन को बहुत कोल्ड टेम्परेचर चाहिए स्टोर के लिए। This is the vision of hydrogen economy. Both the production of hydrogen by electrolysis of water and hydrogen combustion in fuel cell will be important in the future. तो फ्यूल सेल का फ़ायदा होगा जब हमें एक फ्यूल सेल क्या थी, इस साइड से एच टू डाल रहे हैं, इस साइड से ओ टू डाल रहे हैं, ये पानी बन रहा है, प्रोडक्ट बन रहा है, एनर्जी निकल रही है। And both these technology based on the electrochemical process पे। तो काफ़ी चैप्टर हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट था ये, तो हमने जो पढ़ा है ये, ठीक है। तो देख लो, समरी पढ़ सकते हो थोड़ी सी, दो चार लाइनें, क्योंकि समरी पढ़ के ऐसा फील होता है कि चैप्टर एक्चुअल में दी एंड हो गया। Electrochemical cell consist of metallic electrode से बने होते हैं, dipping in the electrolytic solution. तो इलेक्ट्रोकेमिकल सेल क्या बने हुए हैं, dipping in the electrolytic solution, ये मेटेलिक इलेक्ट्रोड हैं और ये इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन में। Thus an important component of the electrochemical cell is the ionic conductor और इलेक्ट्रोलाइट। ये जो आयनिक कंडक्टर मतलब जो आयन होंगे टूटेंगे, मान लो एन ए सी एल है, के सी एल है, एम जी सी एल टू है। इलेक्ट्रोकेमिकल सेल आर दो टाइप की होती हैं, एक तो गैल्वेनिक सेल थी, है ना, the chemical energy of the spontaneous redox reaction is converted into electrical work कर सकते थे, where is the electrolytic cell है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी हमें देनी पड़ रही है to carry out a non spontaneous redox reaction. The standard electrode potential for any electrode dipping in an appropriate solution is defined with respect to standard electrode potential of hydrogen electrode से कंपेयर करते हैं और उसको हमने जीरो मान लिया है, है ना। ये देखो ई नॉट सेल, अगर सेल का निकालना है तो E naught cathode minus E naught of anode, ठीक है। और ये किसी भी रिएक्शन का Gibbs energy minus delta G is equal to minus N F E naught cell, है ना, ये स्टैंडर्ड गिब्स एनर्जी ये ली हुई है। और इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पे क्या है, delta G R minus R T L N K. क्यों? क्योंकि आपने पढ़ा था delta G is equal to delta G naught plus R T L N K. और इक्विलिब्रियम पे डेल्टा जी क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, इक्विलिब्रियम पे डेल्टा जी नहीं होता, तो delta G is equal to minus R T L N K इधर आ जाएगा।
ठीक है, और क्या पढ़ना है बताओ। The conductivity K of an electrolyte solution depends on the concentration of the electrolyte, nature of solvent और टेम्परेचर, तीनों पे डिपेंड करते हैं। मोलर कंडक्टिविटी की बात करें, ये लैम्डा मोलर कंडक्टिविटी दिया था, is defined by the conductivity upon concentration where C is the concentration. Conductivity decreases but molar conductivity increase with decrease in the concentration. मतलब कि क्या कह रहे हैं जनाब, मतलब कि आपने डाइल्यूशन की, ठीक, डाइल्यूशन की, ठीक है, तो कंडक्टेंस क्या होता है, कंडक्टेंस क्या होता है, बढ़ता है। मोलर कंडक्टिविटी क्या होती है, बढ़ती है, ठीक है जी। और चाहे वो वीक इलेक्ट्रोलाइट हो या स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट हो। अब वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए क्यों बढ़ रहे हैं ये भाई, ये बताओ। वीक इलेक्ट्रोलाइट का मतलब क्या है कि बहुत सारे आपके क्या हुए, वीक इलेक्ट्रोलाइट में तो पाँच परसेंट हो रहा था, ठीक है, आयंस कम थे, तो जब आपने पानी डाला, एच टू डाला, तो इसके आयंस बढ़ गए, H plus O H minus, ये सब आयंस बढ़ गए, ठीक ठीक है। ग्राफ कैसे आ रहा था, ये इस टाइप से ग्राफ ग्राफ आ रहा था, सॉरी। स्ट्रॉन्ग की बात करें तो जो कैट आयन में एन ए प्लस और सी एल माइनस में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था, जो जब पानी आया तो मोबिलिटी ज़्यादा हो जाएगी, इनके बीच में बॉन्ड हल्के हो गए, टूट गए, दूर दूर हो गए ये, तो थोड़ा सा ज़रा घूमने फिरने में इन्हें आसानी लगेगी, और घूमे फिरेंगे तो करंट देंगे, ठीक है बच्चों। चलिए, तो इसी के साथ आपका क्या चैप्टर ख़त्म होता है, Electrochemistry चैप्टर क्या होता है, दी एंड होता है, दी एंड हो जाता है। किस according, NCERT line by line first step series के अकॉर्डिंग।